गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम छोटे गैप अप या गैप डाउन के केस में हम यहाँ पर सेलिंग साइड की तरफ सेटअप को आइडेंटिफाई करेंगे। चलिए इसके पीछे का लॉजिक बताता हूँ आपको। आप देख सकते हैं दो तीन दिन से मार्केट एग्रेसिवली फॉल ही करता जा रहा है, ओके। बट अगर हम कल का मार्केट देखें तो यहाँ पर मार्केट एक रेंज के अंदर ही ट्रेड किया है, इस लेवल से इस लेवल के बीच में। तो जब भी रेंज के बीच में ट्रेड करता है मार्केट तो यहाँ पर बायर्स भी आ जाते हैं और सेलर्स तो ऑलरेडी है ही मार्केट में। तो यहाँ पर हम बायर्स को टारगेट करने के लिए जब मार्केट यहाँ इस लेवल पर ओपन होगा तो हम यहाँ पर सेलिंग साइड की तरफ सेटअप को आइडेंटिफाई करेंगे। और अगर इस लेवल पे भी ओपन होता है तो भी हम सेलिंग साइड की तरफ सेटअप को आइडेंटिफाई करेंगे, क्योंकि नीचे हमारा एक साइकोलॉजिकल नंबर भी है, तो यहाँ से मार्केट नीचे जाने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। बट हमारा काम ख़राब कब हो सकता है, चलिए वो भी आपको पता होना चाहिए, वो भी आपको बता देता हूँ कि जब मार्केट डायरेक्टली ही इसके ऊपर ब्रेकआउट होता है, जैसे मार्केट गैप अप ही यहाँ पर हुआ एंड पहली कैंडल ही ये ब्रेकआउट कर दे तो हमारे लिए अच्छा है, तब हम यहाँ पर सेलिंग साइड की तरफ सेटअप को आइडेंटिफाई करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि मैंने आपको पहले अपने वीडियो में बता रखा है कि ये 48,000 का एक साइकोलॉजिकल नंबर है। जब साइकोलॉजिकल नंबर का डायरेक्टली ब्रेकआउट होता है तो यहाँ पर बहुत सारे बायर्स आते हैं एंड उन्हें टारगेट करने के लिए हम सेलिंग साइड की तरफ सेटअप बना सकते हैं। बट बट यहाँ का ही मार्केट ओपन होता है एंड यहाँ पर पहले डाउन आके फिर हायर हाई फॉर्म में मार्केट ऐसे बनता है, तो यहाँ पर ऊपर स्टॉप लॉस अभी भी अवेलेबल होता है क्योंकि ऊपर साइकोलॉजिकल नंबर अभी भी है, तो यहाँ पर मार्केट ऊपर जा सकता है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सोच के फर्दर मोमेंटम के साथ अपना ट्रेड सोच सकते हैं, ओके। चलिए मैं आपको Nifty को बता देता हूँ, पर इससे पहले यहाँ पर एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस बना रखा है, इसे आप देख लीजिए 48,000 का and forty seven forty seven hundred five hundred का एक सपोर्ट बना रखा है, ओके। चलिए मैं आपको Nifty का बता देता हूँ। Nifty में Nifty में भी ऐसे ही है, ये देखिए कुछ टाइम से फॉल आ रहा है एंड यहाँ पर मार्केट एक रेंज में ही काम किया है, तो यहाँ पर भी बायर्स आ गए होंगे, तो उन्हें निकालने के लिए भी हम यहाँ पर सेलिंग ही करेंगे। गैप अप या गैप डाउन में भी हम सेलिंग करेंगे। यहाँ पर बायर्स तब तक नहीं निकलते जब तक कोई पर्टिकुलर लेवल ब्रेक नहीं होता। यहाँ पर एक पर्टिकुलर लेवल है 41,500 का एक लेवल है, जब ये ब्रेक होगा तभी सेलर्स यहाँ से जाएंगे, ओके। तो उनके लिए हम यहाँ पर सेलिंग कर सकते हैं। तो जब मार्केट इस लेवल पे ओपन होगा तो हम डाउन साइड की तरफ ट्रेड बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पर 41,500 का एक साइकोलॉजिकल नंबर है, तो यहाँ पर डाउन जाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट अगर यहाँ पर भी वही है, अगर यहाँ पर होता है मार्केट ओपन एंड अगर थोड़ा हायर हाई बनाता है तो आने वाले फर्दर मोमेंटम के साथ आप अपना ट्रेड बना सकते हो। यहाँ पर भी एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बना रखा है, आप देख सकते हैं। सपोर्ट है 41,500 का एंड रेजिस्टेंस है 41,630 का। धन्यवाद।